वियक्ता नहीं हुआ है, लेकिन कुछी दिनों में स्कूल खुलने की संभावना जताई जा रही है ऐसे में अभिभावक असमयंजस्क में हैं जहां एक तरफ बच्चों की सुरक्षा को लेकर चिंता है वहीं दूसरी तरफ जो अभिभावक बच्चों को स्कूल बेजने की हिम्मत उटाने की कोशिश कर रहे हैं वो स्कूल फीस को लेकर परिशाद है अलेही सीम शिवराज सिच्छोहान आने वाली दिनों में स्कूल खोले जाने के संकेत दे चुके हैं लेकिन ऐसे में अभिभावक की चिता लाजमी है अभिभावक बच्चों की कोरोना से सुरक्षा को लेकर चित्त है उनके मन में सवाल यही है कि क्या बच्चों को कोरोना काल में स्कूल भेजना मुनासिब होगा वैसे कही सारे अभी भावब कोरोना संकट खत्म होने से पहले बच्चों को स्कूल भेजने के लिए तयाम नहीं है मुश्किल है जिस्कूल के भारी स्क्षन शुलक को लेकर भी है जिसके बारे में अभी तक सरकार के तरफ से रियायत की कोई खोशना नहीं की गई कुछ अभी भावब को कहना है कि लॉक्डाउन की दोरान आमधनी नहीं हुई ऐसे में स्कूल फीज खरना काफी मुश्किल होगा वैसे कुछ निजी स्कूल उनलाइन पढ़ाई की बात भी कर रही है वैसे कुछ निजी स्कूल उनलाइन पढ़ाई कराने की बात भी कर रही है लेकिन डॉक्टरों का कहना है कि बच्चों की मॉबाईल इस्तेमाल करने से विजन सिंड्रों का ख़द्रा है जाथ ही मॉबाईल के जाज़ अस्तेमाल मान से स्वास के लिए भी नुफसात आएफ हो सकता है उस बच्चे को जाला तर मॉबाईल और कम्यूटर पे रहेगा पांच साल से उपर के लोगों में एक कम्यूटर विजन सिंड्रों करके बीमारी होती है उसमें बच्चे की आमों का लालपन, अनावश्यक, पानी आना, जलान होना, पुजली होना और इसके साथ ट्राइनेस की समस्या होती है अब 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 6-8 पे जिग्राम, अटे तक बच्चे अगर मोबाईल में लागे रहते हैं तो वे वर्च्वल वर्ड में जीने लगते हैं हाला कि इफीस के मामले में निजी स्कूल सर्चानत अपनी मजबूरी दिना रहे हैं और तमाम तर्क दे रहे हैं इतना ही नहीं, वो निजी स्कूलों को मानने ता नभीनी करन में एक सार्थी छूट, शासन से मिलने पर सर्दुष्ट नहीं है का रहीा धर मताममं टम्हा है कि आज़िचित किया है कि आप सुछी पर स्कूलों की सकते कमाले मीत है यह स्था में दिनी करना है तो स्ब्सकेब पूरा इस ही नखी मैं मोटरी पेक्सिचंज हैं और आपके बीमा है स्कूल संचालक एस्टेशन भले ही कुछ भी कहें, लेकिन हकिकत यह है कि स्कूल संचालकों ने अविभापकों को वक्त पर स्कूल फीज भनने के संदेश देना शुरू कर दिया नेजी स्कूल के बाहर नोटिस बोर्ट पर लिखी ये सुचना से जाहिर है, कोरोना काल के दोरान भी वक्त पर तैस समय सीमा में फीज जमा कराने के फर्माद जारी किये जा रहे हैं नेजी स्कूलों पर आरोप ये भी लगते हैं कि कितावे ड्रेस दिलाने के लिए स्कूल संचालक जिन दुकानों को चुनते हैं महां से उनका कमीशन प्र होता है और मनमाने कामों पर फिक्चर सामगरी बेची जाती है हाला कि जब नेजी स्कूलों के सिक्चकों से केमरे के सामने आकर यह बताने को कहा गया कि उन्हें लोकडाउन के दौरान सेल्दी मिली या भिन नहीं तो नौकरी जाने के दर से कोई सामने आने तयान नहीं हुआ पाकाईदा इसके लिए सोजल मीडिया पर भी हमने निजी स्कूलों के सिक्चकों से सवाल पूछा सुत्रों से जो जानकारी मिली है वो यह है कि कई सारे निजी स्कूलों में सिक्षकों को सेलिदी नहीं भी गई जाहे रहे कोरोना काल में जंजट कई तरह की है मगर फिलाल कोई मुनासिब रास्ता नज़न नहीं आता सौरत दुबे, शिकुरी, हिंदी खबर और फिलाल हमारे इस बुलिटिन में अब बने रही है हिंदी खबर के साथ